व्याख्याता भूगोल भर्ती परीक्षा 2018 हेतु सर्वाधिक चर्चित रही पुस्तक पहल भूगोल के लेखकों सैनी ब्रदर्स द्वारा सारगर्भित रूप से प्रश्न पत्र को हल कर आपके समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है, जो कि त्रुटि रहित व पहल भूगोल के प्रश्नों के साथ प्रमाणित करके आपको बताया जा रहा है। पहल भूगोल से आप प्रत्येक प्रश्न का विस्तृत उत्तर भी प्राप्त कर सकते हैं। मैं प्रणव गुप्ता, पीजीटी ज्योग्राफी, केंद्रीय विद्यालय चूरू, सैनी ब्रदर्स की तरफ से आपके समक्ष आज व्याख्याता भूगोल भर्ती परीक्षा जो आयोजित हुई उसका प्रश्न पत्र हल करने जा रहा हूँ। सबसे पहला प्रश्न जो हम देखते हैं वो प्रश्न है, सूची एक नगर को सूची दो प्रमुख उद्योग से सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। तो हमें इसमें देखना था कि डेट्राइट जो है वह नगर लोहा इस्पात, ऑटोमोबाइल, पोत निर्माण, सूती वस्त्र किसके लिए जाना जाता है। इसी प्रकार से Pittsburgh, Hamburg, Germany, Osaka, Japan, इनको भी देखना था। तो इसका सही उत्तर था डेट्राइट, ऑटोमोबाइल, पिट्सबर्ग लोह इस्पात और हैमबर्ग पोत निर्माण, ओसाका सूती वस्त्र के लिए। इनके, इनको सुमेलित करने के आधार पर आप पाएंगे कि सही उत्तर जो है वह बनता है ए। ए जो है वह ही सही उत्तर है। अब हम दूसरे, और यह पहल भूगोल में पेज नंबर चार सौ चौंसठ तथा पेज नंबर चार सौ छियासठ पर स्पष्ट रूप से दिया भी गया है। अब हम बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ कि मैसाबी श्रेणी रेंज स्थित है। ऑप्शन दिए हुए हैं एंडीज पर्वत में, महान झील प्रदेश में, यूराल पर्वत में, आल्प्स पर्वत में। तो इसका सही उत्तर है महान झील प्रदेश में। तीसरा जो प्रश्न है वह परिहिमानी दृश्य भूमि उत्पन्न होता है। परिहिमानी दृश्य भूमि उत्पन्न होता है अनाच्छादन से। पहल भूगोल के पेज नंबर 413 पर यह दिया हुआ है।
इसी प्रकार से जो दूसरा प्रश्न था वो पेज नंबर 442 पे दिया हुआ था पहल भूगोल में और पहला चार सौ चौसठ पेज नंबर पर दिया हुआ है। अब हम चौथे प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। ब्राज़ील में स्थानांतरित कृषि की जाती है, जिसे किस नाम से जाना जाता है? तो सही उत्तर है इसे रोका नाम से जाना जाता है और यह पहल भूगोल में पेज नंबर चार सौ चौवन तथा चार सौ पचपन में दिया गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। एक परिभाषा दी गई है, किसने परिभाषित किया? भूगोल एक क्षेत्रीय विज्ञान है जिसमें भूतल की क्षेत्रीय भिन्नताओं तथा स्थानिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यह कथन है हेटनर का। तो सही उत्तर है एक हेटनर, और यह पहल भूगोल में पेज नंबर चार सौ अड़सठ पर आपको स्पष्ट रूप से लिखा हुआ मिल जाएगा। इसके बाद छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक गणितीय भूगोल तथा खगोल शास्त्र से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर है अल्माजेस्ट, और यह पहल भूगोल के पेज नंबर 477 पर दिया हुआ है। सातवां प्रश्न है कि अज्ञात भूमि टेरा इनकॉग्निटा का सिद्धांत प्रतिपादित किया। तो यह सिद्धांत टोलेमी द्वारा प्रतिपादित किया गया था और यह पहल भूगोल में आप जब टोलेमी को पढ़ेंगे तो वहीं पेज नंबर 477 पर ही मिल जाएगा। उसके बाद आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भूगोलवेत्ता ने मैक्सिको की रेड इंडियन सीमांत बस्ती का अध्ययन व वर्णन किया था? इसका उत्तर जो है हमारी किताब पहल भूगोल में सीधे सीधे स्पष्ट रूप से नहीं दिया गया है। संभावित उत्तर रोलिन डी सेल्सबरी होना चाहिए, लेकिन पहल भूगोल इसकी पुष्टि नहीं करता है। आगे हम नवे प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। जापान का निम्न में से कौन सा औद्योगिक प्रदेश कार उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर है नगोया। पहल भूगोल के पेज नंबर चार सौ चौसठ और चार सौ सड़सठ पर इसके बारे में दिया गया है। दसवां प्रश्न है, नेचर ऑफ ज्योग्राफी शीर्षक पुस्तक के लेखक हैं। तो इसके लेखक हैं हार्टसोन और यह पेज नंबर चार सौ छियासी पर दिया गया है। ग्यारहवां प्रश्न है, घोड़े की नाल या मुद्रिका के आकार वाली प्रवाल भित्तियां इस नाम से भी जाने जाती हैं। तो ये बहुत ही आसान प्रश्न था और इसका सही उत्तर था एटोल। पहल भूगोल के पेज नंबर 413 पर आपको यह स्पष्ट रूप से दिख जाएगा। पेशेवर पत्रिका एनाल्स दी ज्योग्राफी, वार्षिक ग्रंथमाला जिसको कहा जाता था, कि आधारशिला किसने रखी थी? इसका सही उत्तर है विडाल डी ला ब्लास तथा यह पेज नंबर चार सौ चौरासी तथा चार सौ अट्ठासी पर दिया गया है पहल भूगोल में। तेरहवां प्रश्न जो है वो फिर से कूट मिलान से संबंधित है। तेरहवां प्रश्न जिसमें बांध परियोजना और उनकी अवस्थिति को हमें देखना है। तो मेजा बांध जो है वह भीलवाड़ा में है, जाखम बांध प्रतापगढ़ में है, जवाई बांध पाली में है। तथा माही बजाज सागर बांध बांसवाड़ा में है। तो इसके हिसाब से जो सही उत्तर बनता है वह बनता है कि पहले मेजा बांध जो है भीलवाड़ा में और जाखम बांध प्रतापगढ़ में। उस हिसाब से हमारा सही उत्तर जो है यह पहला ही बनता है, जवाई बांध पाली में तथा माही बजाज सागर बांसवाड़ा में। यह पहल भूगोल के पेज नंबर पाँच सौ उनतीस पर आप देख सकते हैं।
उसके बाद चौदहवां क्वेश्चन जो है, कायड़, मोहकमपुरा तथा सिंदेसर कला पूर्व में विपुल भंडार है। किस चीज के विपुल भंडार है? तो उत्तर है सीसा एवं जस्ता। सीसा एवं जस्ता के विपुल भंडार है और यह पहल भूगोल के पेज नंबर 550 पर दिया हुआ है। पेज नंबर 550 पर दिया गया है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, पंद्रहवां प्रश्न है, किस भूगोलवेत्ता ने सर्वप्रथम विश्व की स्थल भूमि को तीन महाद्वीपों में विभाजित किया है? तो इसका उत्तर है हेरोडोटस और यह आपको पेज नंबर 474 पर देखने को मिलेगा। उसके बाद जो सोलहवां प्रश्न है वह है कि चुकवी कामाटा सबसे बड़ी खान है। चुकवी कामाटा सबसे बड़ी खान है तांबे की। सही उत्तर है तांबे की तथा यह पेज नंबर चार सौ तैंतालीस व चार सौ पचास पे दिया हुआ है, इसको यहाँ आप प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद है भूगोलवेत्ताओं का सही कालानुक्रम क्या है? तो इसका सही उत्तर है एनेक्सिमेंडर, इरेटोस्थनीज, स्ट्रेबो और टोलेमी। और यह चार सौ छिहत्तर नंबर पेज पर देखने से आपको स्पष्ट हो जाएगा। इसके पश्चात अठारहवां प्रश्न जो कि बहुत ही सीधा प्रश्न पूछा गया था, राज्य की जैविक संकल्पना लेबेनसोरम का प्रतिपादन किसने किया, मतलब जीव विकासवादी सिद्धांत पूछा गया था और रेडजेल की पुस्तक पॉलिटिक्स से ज्योग्राफी से क्वेश्चन था। उत्तर है इसका रेडजेल पेज नंबर चार सौ तिरासी पर यह आपको मिल जाएगा पहल भूगोल में। उन्नीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह उनके औसत वार्षिक वर्षा के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित है? तो इसका उत्तर था बूंदी, अजमेर, नागौर तथा गंगानगर। चौथा उत्तर सही है और हमारी पुस्तक पहल में यह पेज नंबर 507 पर देखने पे आप स्पष्ट रूप से प्राप्त कर सकते हैं। बीसवां प्रश्न फिर से कूट मिलान का है, जिसमें दिया गया है कि उद्योग और उसकी अवस्थिति का हमें मिलान करना है। तो यह प्रश्न जो है नेशनल इंजीनियरिंग ये जयपुर में है। वर्स्टेड स्पिनिंग मिल लाडनू में है। तत्पश्चात श्रीराम सीमेंट कोटा और मॉडर्न थ्रेड्स रायला भीलवाड़ा। तो इस प्रकार से आपका उत्तर बनता है ए में टू, बी में फोर, सी में वन और डी में थ्री। और ये सही होता है पहला। और इसका पाँच सौ छप्पन व पाँच सौ अट्ठावन नंबर पेज पर आपको पहल भूगोल में उत्तर देखने को मिल जाएगा। तो आप देख रहे हैं 20 प्रश्न में से जो अभी तक हमने देखे हैं उनमें से 19 प्रश्न सीधे सीधे पहल भूगोल से आए हैं। पाठकों की प्रतिक्रिया बहुत ही सुंदर हमें प्राप्त हुई है और यह राजस्थान के विद्यार्थियों के लिए, भूगोल के विद्यार्थियों के लिए एक प्रकार से बाइबल की तरह ही है, हमारी गीता की तरह है, कुरान की तरह है भूगोल के विद्यार्थियों के लिए। जरा देखते हैं इसे आगे। इक्कीसवां प्रश्न है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण एवं शहरी जनसंख्या का प्रतिशत है। तो इसका उत्तर था पिचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत तथा चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत। दूसरा उत्तर इसका बिल्कुल सही है और यह जो पहल भूगोल है उसमें पाँच सौ बावन नंबर पेज पर स्पष्ट रूप से दिया गया है। बाईसवां प्रश्न है, पश्चिमी विक्षोभों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? दिया गया है चार कथन। ये भूमध्य सागर में उत्पन्न होते हैं, नमी की मात्रा में कैस्पियन सागर, फारिस की खाड़ी से वृद्धि होती है, कभी भी अधिविष्ट अवस्था में नहीं पहुँचते और जेट स्ट्रीम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो इसका उत्तर था कि ये भारत में कभी भी अधिविष्ट अवस्था में नहीं पहुँचते हैं। और पेज नंबर एक सौ अड़सठ से 171 तक आप देखते हैं, जिसने भी पढ़ा है उनको पता है कि पेज नंबर एक सौ अड़सठ पर यह दिया हुआ है। ढाल प्रतिस्थापन मॉडल का प्रतिपादन किसने किया? तो डब्ल्यू पेंग का है।
ढाल प्रतिस्थापन मॉडल के बारे में बताया भी गया है, किस प्रकार से पहले उत्तल ढाल, फिर सामान्य ढाल, फिर अवतल ढाल बनता है। तो बहुत ही बढ़िया प्रश्न 608 नंबर पेज पर यह आपको दिया हुआ है। वेवर के न्यूनतम लागत सिद्धांत में किस कारक का ध्यान नहीं रखा गया था? तो वेवर के न्यूनतम लागत सिद्धांत में कच्चा माल, परिवहन लागत व बाजार का ध्यान रखा गया था। तो उत्तर है ए सी डी सही है। बी पूंजी के बारे में कहीं बात नहीं की गई थी और यह पेज नंबर 615, 16 और 19 पर दिया हुआ है। पल्स ऑफ एशिया के लेखक कौन हैं? पल्स ऑफ एशिया के लेखक हैं हंटिंगटन और हमारी पुस्तक में यह पेज नंबर चार सौ छियासी और दो सौ इकसठ पर दो जगह दिया हुआ आपको मिल जाएगा। पेज नंबर क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्न में से किसने सांस्कृतिक भूदृश्य की संकल्पना प्रस्तुत की? तो सावर ने यह भू संकल्पना प्रस्तुत की थी और पेज नंबर चार सौ छियासी पर ही आपको यह भी दिख जाएगा। बालसन का उदाहरण है, मतलब बैडलैंड टोपोग्राफी, उत्खात स्थलाकृति से ये पूछा गया है। तो खाटू लवण झील, पचपदरा झील, सांबर झील, डीडवाना झील, इसमें सांबर झील जो है वह बालसन का उदाहरण है। पुस्तक में यह प्रत्यक्ष रूप से नहीं कहीं भी दिया गया है, लेकिन जिसने भी उत्खात स्थलाकृति को पुस्तक के माध्यम से पढ़ा है वह स्पष्ट रूप से यह संकल्पना कर सकता है कि सांबर झील ही इसका सही उत्तर होगा। आगे देखते हैं, प्रश्न है नाथरा का पाल स्थित है। नाथरा का पाल जो है उदयपुर में स्थित है। पेज नंबर 549 पर यह पहल भूगोल में दिया हुआ है। काला गुमान खान क्षेत्र प्रसिद्ध है। काला गुमान खान क्षेत्र जो है पन्ना के लिए प्रसिद्ध है और हमारी पुस्तक पहल भूगोल में यह पेज नंबर पाँच सौ तिरपन पर दे भी रखा है कि काला गुमान खान क्षेत्र पन्ना के लिए प्रसिद्ध है। तीसवां प्रश्न है, चंबल फर्टिलाइजर्स एवं केमिकल्स लिमिटेड राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो यह कोटा जिले में स्थित है और 560 नंबर पेज पर पहल भूगोल में यह दिया हुआ है। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नांकित जिलों में से किसमें जनसंख्या घनत्व अधिकतम पाया गया? तो अधिकतम जनसंख्या घनत्व जो है वह नागौर में पाया गया।
और यह हमारी पुस्तक के जनसंख्या भाग में दिया हुआ भी है। बत्तीसवां प्रश्न है, राजस्थान में बंजर भूमि विकास कार्यक्रम क्रियान्वित होता है। तो यह ग्रामीण विकास एवं पंचायती विभाग, राज विभाग द्वारा सही उत्तर है तीन। तैतीसवां प्रश्न है, दो हजार ग्यारह की जनगणना अनुसार निम्नलिखित जिलों में से किसमें नगरीय जनसंख्या का अनुपात अधिकतम है? तो नगरीय जनसंख्या का अनुपात अधिकतम है, निम्न में से किसमें नगरीय जनसंख्या का अनुपात अधिकतम है? यहाँ पर बात अनुपात की की गई है, ध्यान दीजिएगा, नगरीय जनसंख्या का अनुपात कहा गया है, न कि नगरीय जनसंख्या, इसलिए उत्तर धौलपुर है। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नगर नियोजन की बारोक प्रणाली संबंधित है, संभवतः पूरा ऐतिहासिक काल से पहल इसकी पुष्टि नहीं करता। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। व्यक्तिगत विभिन्नता के कारण है, यहाँ से जो प्रश्न प्रारंभ हो गए हैं, कुछ प्रश्न मनोविज्ञान के, इस पर हम चर्चा अभी नहीं करेंगे, हम अभी सिर्फ भूगोल के प्रश्नों पर चर्चा कर रहे हैं। अड़तीसवां प्रश्न आया है खड़ीन, तो खड़ीन जल संरक्षण की तकनीक है, पुस्तक के पेज नंबर चार सौ तिरानवे पर स्पष्ट रूप से दिया भी गया है। पुस्तक पुराणों का भूगोल जिसने रचित की तो वो है एस एम अली, और पेज नंबर चार सौ अड़सठ पर आपको यह प्राप्त होगा। इसके पश्चात हम आते हैं सीधे क्वेश्चन नंबर सड़सठ पर। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ फिर से कूट मिलान से संबंधित है और इसका उत्तर है तीन नंबर कूट मिलान जो है वो बिल्कुल सही है। क्राकाटोआ जो है वह सुंडा जलडमरू मध्य, माउंट सेंट हेलेंस संयुक्त राज्य अमेरिका, कोटोपैक्सी इक्वाडोर और मयान फिलीपींस। पेज नंबर तीस व बत्तीस पर, पहल भूगोल के पेज नंबर तीस व बत्तीस पर यह आंसर दिया गया है। ज्यूगेन बनता है तो इसका उत्तर है मुलायम तथा कठोर कठोर चट्टानों के क्षैतिज परतों बीच पवन अपघर्षण द्वारा। और ये पुस्तक में बेहतर तरीके से समझाया भी गया है। पेज नंबर इकसठ पर यह दिया गया है। सिक्सटी नाइन उनहत्तरवां क्वेश्चन है, मोरोविसिक असांतत्य पृथक करती है। तो किसको पृथक करती है? निचली भूपर्पटी एवं ऊपरी मेंटल को पृथक करती है। हमारी पुस्तक के पेज नंबर सात और आठ पर यह दिया गया है। भूकंप के अवकेंद्र को इस नाम से भी जाना जाता है। भूकंप के अवकेंद्र को सीस्मिक फोकस कहा जाता है। उद्गम केंद्र, हाइपोसेंटर पूछा था, सीस्मिक फोकस उसका उत्तर होगा। और यह पेज नंबर अड़तीस पर दिया गया है।
यूट्यूब से उत्तर।
पेज नंबर सेवेंटी वन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन पे आते हैं। प्रमुख रूप से वायुमंडल का तापन होता है, तो इसका उत्तर है पहला दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण द्वारा, पृथ्वी के द्वारा जो विकिरण निकलती हैं उनसे ही वायुमंडल का तापन होता है। और यह 96 नंबर पेज पे दिया हुआ है। वायु में जल वाष्प की अधिकतम मात्रा होती है, तो इसका उत्तर है दो प्रतिशत। और यह पेज नंबर 87 पर दिया गया है। तिहत्तरवां है, वायु के क्षैतिज संचरण के कारण उष्मा के स्थानांतरण को कहते हैं। उत्तर है क्षैतिज संचरण की बात की जा रही है, हॉरिजॉन्टल अभिवहन। अगर हम इसके क्षैतिज संचरण की बजाय ऊर्ध्वाधर संचरण की बात करते हैं तो उत्तर होता संवहन, लेकिन क्षैतिज संचरण कहा गया है, क्षैतिज संचरण तो उत्तर है अभिवहन। पहल भूगोल में यह सत्तानवे नंबर पेज पर दिया गया है। उसके बाद ये गियो की बजाय आप इसको इंग्लिश माध्यम में जो दिया गया अंग्रेजी माध्यम में गोएट्स पढ़ने का प्रयास करेंगे तो बहुत ही आसानी से यह समझ में आएगा कि यह सपाट शिखर समुद्री पर्वत है। चौथा इसका सही उत्तर है और यह पहल भूगोल के 110 नंबर पेज पर दिया गया है। गुम्फित नदी, ब्रेडेड स्ट्रीम, नदी के निचले भाग के प्रवाह की विशेषता है ये नदी जहाँ छोटे-छोटे धाराओं में बंट जाती है, वहाँ पर ये ब्रेडेड चैनल्स जो है डेवलप होते हैं। पहल भूगोल में पेज नंबर इकहत्तर पर आपको यह मिल जाएगा। छिहत्तरवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी वायुमंडल की स्थिर गैस नहीं है? तो इसका उत्तर है तीन, कार्बन डाइऑक्साइड जो है स्थिर गैस नहीं है। निम्न में से कौन सी एक ठंडी महासागरीय धारा नहीं है? अगुलहास ठंडी महासागरीय धारा नहीं है, गर्म महासागरीय धारा है। और यह पहल भूगोल में 134 नंबर पेज पर दिया गया है। अठहत्तरवां प्रश्न है, अक्षांशीय ऊष्मा संतुलन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश सर्वाधिक ऊर्जा न्यून प्रदेश है? सर्वाधिक कम ऊर्जा का प्रदेश कौन सा है? तो यह जो है दोनों गोलार्धों में 80 से 90 डिग्री अक्षांशों के बीच का जो क्षेत्र है वो सर्वाधिक ऊर्जा न्यून प्रदेश है, एनर्जी डेफिसिट एरिया है। और यह पहल भूगोल में छियानवे नंबर पेज पर दिया हुआ है। 79 हम देखते हैं, निम्न स्थल रूपों में कौन सा पवन द्वारा विकसित नहीं है? तो पवन द्वारा निम्न में से कौन सा विकसित नहीं है? तो आपको स्पष्ट पता चल जाएगा कि इसका उत्तर है एरिट, जो कि हिमानी के द्वारा विकसित स्थल रूप है। और पेज नंबर पिचहत्तर पर हमारी पुस्तक पहल भूगोल में यह दिया हुआ है। अस्सी नंबर प्रश्न है, चागोस द्वीप समूह स्थित है। चागोस द्वीप समूह जो है वह हिंद महासागर में अब स्थित है। पहल भूगोल पुस्तक के 115 नंबर पेज पर यह दिया गया है। इक्यासीवां प्रश्न है, जब सूर्य चंद्रमा एवं पृथ्वी एक सरल रेखा में है तो ज्वार होगा, दीर्घ ज्वार होगा, बिल्कुल दीर्घ ज्वार होगा। तथा यह पुस्तक के 125 नंबर पेज पर दिया हुआ है। बयासीवां प्रश्न है, अन्य कारकों के समान रहने पर पृथ्वी के द्वारा सूर्यातप की प्राप्ति अधिकतम होगी, तीन मई को अधिकतम होगी।
तीन मई को यह अधिकतम होगी। पुस्तक पहल भूगोल के 93 नंबर पेज पर, तिरानवे नंबर पेज पर यह दिया गया है। बयासीवा प्रश्न, तिरासीवा प्रश्न है, निम्न में बयासीवें प्रश्न में क्षमा चाहूँगा, इसका उत्तर है, दोबारा से हम देखेंगे जरा। बयासीवें प्रश्न का उत्तर है तीन जनवरी को, सही कर लें, उत्तर है तीन जनवरी को। तिरासीवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस सागर या झील में सर्वाधिक लवणता है? तो इसका उत्तर है वान झील, और यह 122 नंबर पेज पर पहल भूगोल में आपको उपलब्ध हो जाएगा। चौरासीवां प्रश्न है, निम्नलिखित निम्नांकित कोयला क्षेत्रों में कौन सा एक महानदी घाटी में स्थित है? तो इसका उत्तर है तालचेर, उड़ीसा में महानदी घाटी में स्थित है। और पुस्तक में यह आपको कोयला क्षेत्रों में दिख जाएगा। निम्नलिखित में से ज्वार भाटा का कारण है चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल, सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल, अपकेंद्रीय बल, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल। तो इसका उत्तर है ए, बी तथा सी। चंद्रमा गुरुत्वाकर्षण, सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल, अपकेंद्रीय बल ही इसके लिए ज्वार भाटा के लिए जिम्मेदार है। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल जो है वो इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, अपकेंद्रीय बल इसके लिए जिम्मेदार है। तो उत्तर एक है ए, बी तथा सी। पुस्तक के 125 नंबर पेज पर यह दिया गया है। छियासीवां, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है दूसरा, पवन टोम्बोलो। टोम्बोलो जो है वो पवन के द्वारा नहीं, समुद्री तरंगों के द्वारा बनाई जाती है। जब मुख्य भूमि से किसी द्वीप को जोड़ने वाली जो छोटी सी एक रोधिका होती है वह टोम्बोलो कहलाती है। तिरसठ नंबर पेज पर आपको यह देखने को मिल जाएगा। दक्षिण सैंडविच खाई अवस्थित है, साउथ सैंडविच ट्रेंच। तो ये साउथ सैंडविच ट्रेंच जो है अटलांटिक महासागर में है और पुस्तक के पेज नंबर 112 पर यह दिया हुआ है। अट्ठासीवें प्रश्न में आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी जलधाराएँ हैं? पेरू धारा, अल्नीनो, कैलिफोर्निया धारा, नॉर्वे धारा। अब आपको इनमें से देखना है कि कौन सी जलधाराएँ जो हैं वो ठंडी जलधाराएँ हैं। तो उत्तर है आपका पेरू धारा तथा कैलिफोर्निया धारा, ये दो ही ठंडी धाराएँ हैं। अल्नीनो गर्म जलधारा है, Norwegian current North Atlantic drift का भाग होता है, वह भी गर्म जलधारा है, गर्म जलधारा है। तो ठंडी जलधारा सिर्फ पेरू और कैलिफोर्निया ही है। उत्तर एक सही है। हमारी पुस्तक के पेज नंबर 131 पर दिया हुआ है, पहल भूगोल में ये है। नवासी में प्रश्न में बढ़ते हैं, अभ्रक उत्पादन केंद्र कोडरमा स्थित है। तो कोडरमा झारखंड में अवस्थित है। पुस्तक के पेज नंबर 231 पर दिया हुआ है। भारत के भूगोल में आपको मिल भी जाएगा आसानी से। नब्बेवां प्रश्न है, मानव भूगोल में क्रियाशीलता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो यह सिद्धांत जेम्स ब्रून्स के द्वारा दिया गया था और यह हमारी पुस्तक में पेज नंबर चार सौ पिचासी जहां थिंकर्स की बात की गई है आपको मिलेगा। मलजखंड जाना जाता है, तांबा खनन के लिए जाना जाता है। हमारी पुस्तक में पेज नंबर 228 पर आपको यह उत्तर मिलेगा। सूर्य की अपेक्षा चंद्रमा का ज्वार भाटा उत्पन्न करने का बल लगभग है, उत्तर है 2.17 गुना और पुस्तक के पेज नंबर 125 पर यह दिया गया है। तिरानवेवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला ने संभवतः अपना वर्तमान स्वरूप मोटे तौर पर उसी समय धारण किया जिस समय अरावली ने? उत्तर है नल्ला मल्लाई श्रृंखला और पेज एक सौ पैंतालीस नंबर पेज पर पुस्तक में दिया हुआ है। बोन प्रक्षेप है शंक्वाकार कोनिकल प्रोजेक्शन जो है उसी का एक हिस्सा है। वन स्टैंडर्ड पैरेलल कोनिकल होता है, टू स्टैंडर्ड पैरेलल होता है और इंटरनेशनल जो है वो प्रक्षेप बोन प्रक्षेप है। तो ये शंक्वाकार प्रक्षेप का उदाहरण है। पुस्तक के 332 नंबर पेज पर यह दिया हुआ है। पिचानवेवा प्रश्न है, शीत ऋतु में पश्चिमी जेट स्ट्रीम की सामान्य स्थिति रहती है। कर्नाटक पठार के साथ, कर्क रेखा के ठीक उत्तर में, विंध्याचल पर्वत के तलहटी के साथ, हिमालय के दक्षिणी ढाल के साथ। तो सही उत्तर है हिमालय के दक्षिणी ढाल के साथ। और पुस्तक के पेज नंबर तीन सौ पिचानवे पर यह दिया गया है। छियानवेवा प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी महासागरीय धाराएँ मौसम के अनुसार अपनी दिशा बदलती हैं? अटलांटिक महासागर की उत्तर एवं दक्षिण विषुवतीय धारा, हिंद महासागर की उत्तर विषुवतीय धारा, दक्षिण अटलांटिक महासागर की दक्षिण विषुवतीय, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह। बहुत ही आसान था, उत्तर है हिंद महासागर की उत्तर विषुवतीय धारा। मानसूनी पवनें जो है वो भी इसी हिसाब से चलती हैं, आपको पता ही है इसका उत्तर हिंद महासागर उत्तर विषुवतीय, उत्तर विषुवतीय धारा। और पहल भूगोल में पेज नंबर एक सौ चौंतीस पर यह दिया गया है। सत्तानवेवा अंतर्राष्ट्रीय नाइन्टी सेवन क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप है, इंटरनेशनल प्रोजेक्शन। तो कौन सा है भाई, देखते हैं। संशोधित मर्केटर, बहुशंकु, गॉल का त्रिविमीय, नोमोनिक ध्रुवीय खमध्य। तो संशोधित बहुशंकु प्रक्षेप ये भी कोनिकल प्रोजेक्शन ही है। One standard parallel, two standard parallel, उसके बाद में पॉलीकॉनिक प्रोजेक्शन और संशोधित मॉडिफाइड पॉलीकॉनिक प्रोजेक्शन जो है ये है अंतर्राष्ट्रीय प्रक्षेप है। पहले भी इसी से एक प्रश्न आया है। पुस्तक के 332 नंबर पेज पर यह प्रश्न दिया गया है। 98 नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय मृदा में ग्रीष्म ऋतु में गहरी दरारें पड़ जाती है जिससे मृदा में पर्याप्त ऑक्सीकरण संभव होता है? तो इसका उत्तर है काली मृदा, जुती हुई मृदा भी इसको अपन बोलते हैं। पुस्तक के पेज नंबर 186 पर यह दिया गया है। निन्यानवेवा प्रश्न है, आरेख प्रदर्शित कर रहा है, एक्स मान वाई मान और सीधी रेखा है, तो क्या ये पूर्ण धनात्मक संबंध है या पूर्ण ऋणात्मक है? कोई सह संबंध नहीं है, सीमित धनात्मक है। इसका उत्तर है पूर्ण धनात्मक सह संबंध जो है प्रदर्शित किया जा रहा है।
और पेज के पहल भूगोल के तीन सौ सड़सठ नंबर पेज पर यह दिया गया है। सोवा प्रश्न है, निम्नांकित निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो चेना थाईलैंड जो है यह सही सुमेलित नहीं है। पेज में चार सौ चौवन नंबर पर दिया गया है कि विश्व में स्थानांतरित कृषि को कहाँ पर किस नाम से जाना जाता है। एक सौ एकवां प्रश्न है, मानक विचलन में विचलनों की गणना किससे की जाती है? माध्यिका से, बहुलक से, समांतर माध्य से, सह संबंध से। तो समांतर माध्य से की जाती है और पुस्तक के 360 नंबर पेज पर यह आपको मिलेगा। 102 है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 के अनुसार भारत के किस राज्य में वन आवरण सर्वाधिक है? तो इसका उत्तर है मिजोरम राज्य में सर्वाधिक है और पुस्तक के एक सौ इक्यासी नंबर पेज पर यह आपको मिल जाएगा। 103 नंबर प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सी गहन निर्वाहक कृषि की विशेषता है? तो प्रति एकड़ कम उपज परंतु प्रति व्यक्ति उच्च उपज। इंटेंसिव सबसिस्टेंस गहन निर्वाह कृषि में छोटा सा खेत का टुकड़ा होता है जिसमें काफी सारे व्यक्ति काम करते हैं, तो प्रत्येक व्यक्ति के हिस्से में कम उपज आती है, परंतु काफी सारे व्यक्तियों काम करने से छोटे से टुकड़े में ही काफी ज्यादा उपज प्राप्त होती है। अतः प्रति एकड़ कम उपज परंतु प्रति व्यक्ति उच्च उपज जो है वह इसका सही उत्तर है। पुस्तक के चार सौ छप्पन नंबर पेज पर आपको यह उपलब्ध हो जाएगा। 104 नंबर प्रश्न है, ओरिएंट एक्सप्रेस रेलवे लाइन जोड़ती है, तो ये पेरिस से इस्तांबुल को जोड़ती है। मरमरा सागर के ऊपर जो है ब्रिज बना हुआ है। ओरिएंट एक्सप्रेस रेलवे लाइन यहाँ से होके उससे जस्ट पहले से गुजरती है। पेरिस इस्तांबुल को जोड़ने वाली लाइन है ये। पुस्तक के दो सौ नवासी नंबर पेज यह दिया गया है। 105 भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत की दशाब्दी जनसंख्या वृद्धि दर है, तो भारत की दशाब्दी जनसंख्या वृद्धि दर है 17.7 प्रतिशत और पुस्तक के पेज नंबर एक सौ तिरानवे पर यह दिया गया है।
106 नंबर प्रश्न है, बाढ़ आपदा नदी घाटी बाढ़ आपदा के लिए कुख्यात नहीं है। तो पेनगंगा, सिंधु तथा कावेरी कुख्यात नहीं है। उत्तर होगा चार। और ये 201 नंबर पेज पे आपको समझने की कोशिश करने पर उत्तर प्राप्त हो जाएगा। 107 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की प्रथम अवस्था को दर्शाता है? निम्न जनांकिकीय संक्रमण प्रथम अवस्था को दर्शाता है उच्च जन्म एवं उच्च मृत्यु दर। और यह पुस्तक के पेज नंबर 313 और 316 पर दिया गया है। किन इस्पात संयंत्रों का प्रबंध सेल के द्वारा किया जाता है? तो जितने भी संयंत्र हैं जो कि केंद्र सरकार के द्वारा संचालित हैं, भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, बर्नपुर, इन सभी का सेल के द्वारा ही प्रबंधन किया जाता है। सिर्फ जो Tata iron and steel company है वो टाटा के निजी हाथों में है, उसके अलावा बाकी का प्रबंधन सेल के द्वारा किया जाता है। पुस्तक में यह पेज नंबर 240 पर दिया गया है। 109 नंबर प्रश्न देखते हैं। सूची वन और सूची टू जो है उसमें दिए गए हैं, अयस्क दिए गए हैं और धातु दी हुई है, उसका हमें मिलान करना है। तो इसका सही उत्तर है दो, लिमोनाइट लो अयस्क है, स्टेफेनाइट चांदी का है, मस्कोबाइट अभ्रक का है और लिग्नाइट कोयला है। पुस्तक के पेज नंबर 226 पर यह उपलब्ध है। 110वां प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी विश्व की व्यस्ततम नव्य नदी है, नेविगेबल रिवर है? तो इसका उत्तर है राइन, जो कि पश्चिमी यूरोप में, उत्तर पश्चिमी यूरोप में देखने को मिलती है। पुस्तक के पेज नंबर 290 पर यह दिया गया है। 111वां प्रश्न है, वह विकास जो लोगों की आकांक्षाओं को बढ़ाता तथा उनके जीवन स्तर को सुधारता है कहलाता है।
वह विकास मानव विकास कहलाता है। सतत विकास यह नहीं है, यह मानव विकास है। 317 नंबर पेज पे दिया हुआ है पुस्तक पहल भूगोल में। 112 नंबर पर जो प्रश्न है 2014 में किस क्षेत्र में कुल जनसंख्या में वृद्ध जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? इसका उत्तर संभावित उत्तर यूरोप होना चाहिए, परंतु पहल भूगोल इसकी पुष्टि नहीं करता है। 113 ब्रुंटलैंड रिपोर्ट संबंधित है। ब्रुंटलैंड रिपोर्ट सतत विकास से संबंधित है। नॉर्वे की प्रधानमंत्री गैरो हरलेम ब्रुंटलैंड के द्वारा आवर कॉमन फ्यूचर रिपोर्ट दी गई थी। वह जो रिपोर्ट थी उसी में सस्टेनेबल डेवलपमेंट की सबसे पहले बात की गई थी, सतत विकास की। तो ब्रुंटलैंड रिपोर्ट सतत विकास से संबंधित है और पुस्तक के पेज नंबर 256 पर इस बारे में दिया गया है। निरूपक भिन्न एक अनुपात बीस हजार बराबर है तो एक सेंटीमीटर बराबर दो हेक्टोमीटर के। यह इसका सही उत्तर है, एक सेंटीमीटर बराबर दो हेक्टोमीटर। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर और एक हेक्टोमीटर में दस हजार सेंटीमीटर और बीस हजार सेंटीमीटर बराबर दो हेक्टोमीटर। पुस्तक के पेज नंबर 324 पे यह दिया गया है। 115 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विश्व का सघन बसा हुआ प्रदेश नहीं है? तो उत्तरी यूरोप जो है वह सघन बसा हुआ नहीं है, पश्चिमी यूरोप सघन है, पूर्वी एशिया सघनतम है, दक्षिण एशिया सघन है। इसका उत्तर है उत्तरी यूरोप, जो विश्व का सघन बसा प्रदेश नहीं है। नॉर्वे, स्वीडन वाले हिस्से जो हैं इसके अंतर्गत आते हैं। 305 नंबर पेज पर पहल भूगोल में यह दिया गया है। 116वां प्रश्न है, किसने कहा मानव भूगोल मानव पारिस्थितिकी है? तो एच एच बेरोज ने यह कहा था कि मानव भूगोल मानव पारिस्थितिकी है। पेज नंबर 261 पर पहल भूगोल के अंतर्गत यह दिया गया है। 117वां प्रश्न है, एक मानचित्र निरूपक बिना आर एफ एक अनुपात चार लाख पर बनाया गया है। पाँच सेंटीमीटर की एक रेखा धरातल पर कितनी दूरी को दिखाएगी?
तो सीधा सा उत्तर है चार किलोमीटर इंटू पाँच सेंटीमीटर बीस किलोमीटर को दिखाएगी। और यह पुस्तक में 324 नंबर पेज पर विभिन्न प्रकार के उदाहरणों से समझाया गया है। 118वां प्रश्न है, निम्न सागरीय गर्तों में कौन सा हिंद महासागर में स्थित है? बहुत ही आसान था, सुंडा गर्त। और हमारी पुस्तक में पेज नंबर 115 पर आप इसे देख सकते हैं। 119वां प्रश्न है, शुष्क ग्रीष्मकाल ग्रीष्मकाल एवं वर्षा युक्त शीतकाल विशेषता है। तो यह विशेषता है भूमध्य सागरीय जलवायु की। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार देखें तो सी एस प्रकार का जो क्लाइमेट पाया जाता है, सी एस प्रकार की जो जलवायु पाई जाती है वो भूमध्य सागरीय जलवायु होती है। खट्टे फलों की कृषि की जाती है और जहाँ पर वर्षा जो है सर्दियों में होती है। तो इसका सही उत्तर था भूमध्य सागरीय जलवायु। पेज नंबर 402 पर यह पहल भूगोल में दिया गया है। 120 है, स्वेज नहर का उत्तरतम पत्तन है। स्वेज नहर का उत्तरतम पत्तन है पोर्ट सईद। पुस्तक के पेज नंबर दो सौ बानवे पर यह दिया गया है। एक सौ इक्कीसवां प्रश्न है, निम्न निम्न में से किस प्रक्षेप में भूमध्य रेखा को नहीं खींचा जा सकता? तो इसका उत्तर है नोमोनिक ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप। नोमोनिक ध्रुवीय खमध्य प्रक्षेप जो होता है उसमें भूमध्य रेखा के अलावा बाकी सभी जो अक्षांश वृत्त हैं वो दिखाए जा सकते हैं, भूमध्य रेखा को नहीं दिखाया जा सकता। पेज नंबर 336 पर पहल भूगोल में यह दिया गया है। 122वां प्रश्न है, निम्न में से यथाकृतिक प्रक्षेप कौन सा है? कौन सा प्रक्षेप यथाकृतिक प्रक्षेप है? तो इसका उत्तर है मर्केटर प्रक्षेप, जिसमें वास्तविक में जैसी आकृति है वैसी दिखती है। आकार क्षेत्रफल जो है वह बिगड़ सकता है, आकार बिगड़ सकता है, आकृति जैसे ग्रीनलैंड जितना है उससे बड़ा दिखता है, लेकिन जैसा दिखता है शंकु आकार का वैसा ही मर्केटर प्रक्षेप में दिखता है। तो यथा आकृतिक ऑर्थोमॉर्फिक जैसी आकृति है वैसा दिखाई देता है। तो इसका उत्तर है मर्केटर प्रक्षेप और पुस्तक के पेज नंबर 334 पर दिया गया है।
एक सौ तेईसवां प्रश्न है, भू संतुलन के संदर्भ में परिवर्तित गहराई के साथ घनत्व समान uniform density with varying depth Airy ने कहा था। बहुत ही आसान सा प्रश्न था, सीधा सीधा प्रश्न उठा के पूछा गया था आइसोस्टेसी से। पुस्तक के पेज नंबर 378 पर यह दिया गया है। उसके बाद 124वां प्रश्न है, रिफ्ट घाटी का निर्माण जो है भ्रंश से होता है। पुस्तक के पेज नंबर 375 पर यह दिया गया है। उसके बाद अपदलन के बारे में पूछा गया है तो अपदलन एक एक्सफोलिएशन, प्याज के छिलकों की तरह से चट्टानों की परतों का उतरना एक विशेष प्रकार का अपक्षय होता है और भौतिक अपक्षय का ही यह उदाहरण है। पुस्तक के पेज नंबर 55 पर यह स्पष्ट रूप से दिया गया है। 126वां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अपरदनात्मक स्थल रूप है? तो अपरदनात्मक स्थल रूप जो है वह जलप्रपात है, लोयस, ड्रमलिन डेल्टा, यह सभी जो है डिपोजिशनल लैंडफॉर्म है, निक्षेपात्मक स्थल रूप है। सिर्फ जलप्रपात ऐसा है जो कि अपरदनात्मक स्थल रूप है। पुस्तक के पेज नंबर सड़सठ पर दिया गया है। कयाल पश्च जल पाए जाते हैं। केरल में जो लेगून्स लेक होती हैं उनको बैकवाटर लेक्स को कयाल कहा जाता है और यह सही उत्तर है। मालाबार तट पर पुस्तक के पेज नंबर एक सौ सत्तावन में यह दिया हुआ है। केरल दिया हुआ है तो मालाबार तट आप समझ सकते हैं, केरल मालाबार तट। 128 निम्न में से कौन सा एक पटल विरूपणी बल संचलन है? तो महाद्वीप निर्माणकारी और पर्वत निर्माणकारी, ये दोनों बल जो हैं यह पटल विरूपणी बल डायस्ट्रोफिक फोर्स या मूवमेंट के हैं, पर्वत निर्माणकारी है या महाद्वीप निर्माणकारी है, ये दोनों पटल विरूपणी बल हैं। पुस्तक के पेज नंबर 370 पर यह दिए गए हैं। एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न है, प्रति चक्रवात में उत्तरी गोलार्ध में पवन संचरण होता है। ध्यान से देखेंगे इसे, प्रति चक्रवात में उत्तरी गोलार्ध में पवन संचरण होता है। तो इसका उत्तर है घड़ी की सुइयों के अनुकूल, मतलब इस प्रकार से घड़ी की सुइयों के अनुकूल जो है प्रति चक्रवात में पवन संचरण होता है। और पुस्तक में के साथ जो प्रैक्टिस सेट निकाले गए थे पहल भूगोल के द्वारा, उसमें यह प्रश्न था। 130वां प्रश्न है, ग्लोबिजेरिना जो निक्षेप है उससे पूछा गया है, ग्लोबिजेरिना उज है अगाध सागरीय निक्षेप।
पुस्तक के पेज नंबर 409 पर दिया गया है। एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, प्रवाल भित्ति की उत्पत्ति से संबंधित हिमानी नियंत्रण सिद्धांत का प्रतिपादन किया। डेली महोदय ने किया था हिमानी नियंत्रण सिद्धांत के बारे में, और पुस्तक में पेज नंबर 415 पर यह दिया गया है। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, कोरियालिस बल तथा दाब प्रवणता बल के संतुलन से उत्पन्न रेखाओं के समानांतर बहने वाली पवनें हैं। तो इसका उत्तर था भूविक्षेपी पवनें, जियोस्ट्रोफिक विंड्स। और ये एनसीईआरटी के नवें चैप्टर ग्यारहवीं कक्षा ग्यारह के जो पुस्तक है उसमें स्पष्ट रूप से दिया हुआ है, वहाँ से ये प्रश्न आया है। पहल भूगोल में भी यह संक्षिप्त रूप में समझाया गया है जियोस्ट्रोफिक विंड्स। एक सौ तैतीस वहाँ प्रश्न है, लंबी रातें, स्थिर मौसम, स्वच्छ आकाश आदर्श दशाएँ हैं। यह विकिरणीय तापमान प्रतिलोमन हेतु आदर्श दशाएँ, रेडिएशन टेम्परेचर इन्वेजन हेतु। पेज नंबर तीन सौ इक्यासी पर दिया गया है। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है, एस्किमो है मंगोलाइट्स। पुस्तक में पेज नंबर 433 पर यह दिया गया था। सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट पुस्तक की रचना की है ई हंटिंगटन ने की है। पुस्तक के पेज नंबर चार सौ छियासी पर दिया गया था पहल भूगोल के। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है, फिर से नरजाति विज्ञान से ही, ऊनी छल्लेदार बाल, गोल सिर, चौड़े चपटे नाक, थोड़े उबड़े हुए जबड़े आदि लक्षण हैं। तो ये सभी लक्षण निग्रिटो प्रजाति के हैं और पुस्तक के पेज नंबर 436 पर यह दिया गया था। इंडोनेशिया के पिग्मी होते हैं, निग्रोइड प्रजाति के होते हैं और यह 435 नंबर पेज पर दिया गया है। 435 नंबर पेज पर दिया गया है। एक सौ अड़तीसवां प्रश्न है, समुद्री समीर उत्पन्न होती है। तो इसका उत्तर है केवल ए तथा सी, स्थल तथा समुद्र के ऊष्मा अवशोषण और स्थानांतरण के अलग अलग दर के कारण तथा दबाव प्रवणता बल के कारण, इन दो बलों के चलते समुद्री समीर उत्पन्न होती है। पुस्तक के पेज नंबर तीन सौ इक्यानवे में यह समझाया गया है।
एक सौ उनतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन संभववाद का समर्थक नहीं था? एल्सवर्थ हंटिंगटन संभववाद का समर्थक नहीं था। लाप्लास, ब्लैंचार्ड, जीन ब्रून्स आदि सभी संभववाद के समर्थक थे। हंटिंगटन जो है वह संभववाद का समर्थक नहीं था। 418 नंबर पेज पर, 419 नंबर पेज पर यह पुस्तक में उपलब्ध है। एक सौ चालीसवां प्रश्न है, समुद्र का स्थल की ओर बढ़ना एक उदाहरण है। तो यह एक अपनति संभवतया सिंक्लाइनल मूवमेंट होना चाहिए, लेकिन पहल भूगोल इसकी पुष्टि नहीं करता। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है, नवीन मोड़दार पर्वत बनते हैं। तो अभिसारी प्लेट सीमा के साथ नवीन मोड़दार पर्वत जो है बनते हैं। जब एक प्लेट दूसरी प्लेट से टकराती है तो नवीन मोड़दार पर्वत बनते हैं और पुस्तक के पेज नंबर इक्यावन और चौवन पर यह दिया गया है। एक सौ बयालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो जो दूसरा है कोहेन दबाव क्षेत्र, यह सही सुमेलित नहीं है। महान ने समुद्र शक्ति बताया था, मैकिंडर ने धुरी क्षेत्र संकल्पना दी थी, स्पाइकमैन ने रिमलैंड थ्योरी दी थी, लेकिन कोहेन ने क्रस्ट जोन के बारे में नहीं बताया था। पुस्तक के पेज नंबर छह सौ इकसठ पर यह आपको मिलेगा, पॉलिटिकल ज्योग्राफी का प्रश्न था। एक सौ तैयलीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन अक्रिय गैसें हैं? इनर्ट गैसें। तो हीलियम, नियॉन, क्रिप्टॉन, जीनॉन चारों ही अक्रिय गैसें हैं। उसके पश्चात जॉन क्यू स्टीवर्ट का प्रवर्षण मॉडल, माइग्रेशन का मॉडल जो था वो संभवतया टी हैंगर स्टैंड के सिद्धांत पर होना चाहिए, परंतु पहल भूगोल इसकी पुष्टि नहीं करता है। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है, राजस्थान में सोयाबीन उत्पादक प्रमुख सोयाबीन उत्पादक है, तो इसका सही उत्तर है बारह जो है वह प्रमुख सोयाबीन उत्पादक है। पुस्तक के पेज नंबर 542 पर इसे देखा जा सकता है। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, किसने परिवर्तित घनत्व के स्तंभ पर आधारित समस्थिति की अवधारणा को प्रतिपादित किया? तो केवल बी, सी तथा डी। एयरी ने जो है वेरीफाइंग डेंसिटी ऑफ कॉलम नहीं कहा था। एरी पर प्रश्न पहले आ चुका है आइसोस्टेसी से ही। यह जो है प्राट, हेफोर्ड तथा बोवी की संकल्पना थी।
पुस्तक के पेज नंबर 379 तीन सौ उन्यासी पर यह दिया गया है। कौन सा एकल संसाधन है? यूनिक्विटीज, क्रायोलाइट, मृदा, ऑक्सीजन, यूरेनियम। संभवतया यूरेनियम इसका उत्तर होना चाहिए। पहल भूगोल इसकी पुष्टि नहीं करता है। 148 निम्न राज्यों में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका की मक्का पेटी में स्थित नहीं है? तो इसका उत्तर है उटा जो है मक्का पेटी में स्थित नहीं है। जितना ही अधिक गर्म पिंड होगा उससे उतनी ही अधिक लघु तरंगों वाली ऊर्जा का विकिरण होगा, संबंधित है। संभवतया ये चार्ल्स का नियम होना चाहिए, परंतु पहल भूगोल इसकी पुष्टि नहीं करता। 10 डिग्री चैनल विभाजित करता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। ग्रेट अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह के बीच में 10 डिग्री चैनल जो है, है और पुस्तक के पेज नंबर एक सौ उनतालीस पर दिया गया। हमने पाया कि कुल 120 में से 106 प्रश्न प्रत्यक्ष रूप से पेज नंबर वार हमने आपको उपलब्ध कराए हैं। पुस्तक पहल भूगोल में से आए हैं और इसके लिए मैं पहल भूगोल के लेखक सैनी ब्रदर्स को अनंत शुभकामनाएँ व बधाइयाँ देता हूँ। बहुत ही सुंदर प्रयास किया गया उनके द्वारा और उनकी मेहनत जो है वह रंग लाई। बहुत ही अधिक 90 प्रतिशत पेपर जो है वह पहल भूगोल के विभिन्न हिस्सों में से आया। बहुत बहुत धन्यवाद।